नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई संसद भवन का उद्घाटन कर रहे हैं। इस बीच जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलवानों के समर्थन में आज नई संसद भवन के बाहर खाप पंचायत आयोजन करने का फैसला लिया गया है। इस आयोजन में rakesh tikait समेत कई किसान नेता पहुंच रहे हैं। बताया जा रहा है कि भारतीय कुश्ती संघ के तत्कालीन अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी की मांग को लेकर धरना दे रहे पहलवानों ने आज दिल्ली में नए संसद भवन के सामने महिला पंचायत का आह्वान किया है। इसमें हरियाणा और पंजाब के किसान संगठन के साथ जत्थेबंदियों के साथ ही कई सामाजिक और राजनीतिक संगठन व खाप शामिल होने की घोषणा कर चुके हैं। बता दें कि किसानों को रोकने के लिए बैरिकेडिंग भी की गई है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। rakesh tikait पहुंचने वाले हैं, जिनको रोकने के लिए पूरी तैयारी की गई है। ये यूपी और बॉर्डर से आप तस्वीरें देख रहे हैं, दिल्ली यूपी बॉर्डर से ये लाइव तस्वीरें हैं, जहां आप देख सकते हैं सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। प्रशासन के तरफ से चप्पे चप्पे पर नजर रखी जा रही है। बता दें कि आज नए संसद भवन का उद्घाटन हो रहा है और कल rakesh tikait ने इन सभी मुद्दों को लेकर सभी लोगों को आमंत्रित किया था कि हमारे साथ शामिल हों और हमारा साथ दें। बता दें कि पहलवानों के समर्थन में किसान उतरे हुए हैं और rakesh tikait ने कल क्या कुछ कहा था, आइए आपको सुनाते हैं।
11 बजे तक पूरी फोर्स हट जानी चाहिए। कार्यकर्ता तैयारी पर रहे अपनी। धन्यवाद सभी का। और पूरा पुलिस प्रशासन हमारी जो दिल्ली पुलिस रोकेगी हम उनसे बातचीत करेंगे। उत्तर प्रदेश ज्यादा पंगेबाजी में मत पड़े। हम नहीं कुछ कह रहे तो इसका मतलब ये नहीं कि ये किसान संगठन के लोग डर गए। कोई भी फोर्स का आदमी रोकेगा उसी थाने में लोग जाएंगे। आपका सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
बता दें पहलवानों के समर्थन में बड़े प्रदर्शन की तैयारी की जा रही है। वहीं प्रशासन के तरफ से भी इस प्रदर्शन को रोकने के लिए भरपूर तैयारियां कर ली गई हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं दिल्ली पुलिस अलर्ट मोड पर नजर आ रही है, बैरिकेडिंग कर दी गई है, भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिए गए हैं। दिल्ली यूपी बॉर्डर से ये लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। बता दें नई संसद के बाहर महिला पंचायत की कोशिश की जा रही है। किसानों को रोकने के लिए बॉर्डर सील कर दिया गया है। rakesh tikait का UP पुलिस को ultimatum है, जिसको हमने आपको सुनाया।
और गाजियाबाद से हमारे संवाददाता प्रवीण हमसे जुड़ चुके हैं। प्रवीण, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नए संसद भवन का उद्घाटन कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ पहलवानों के समर्थन में प्रदर्शन की तैयारी की जा रही है।
जी बिल्कुल, देखिए हम इस वक्त वहीं मौजूद हैं, ये गाजीपुर बॉर्डर है और यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था देखिए किस तरह से मुस्तैद की गई है। हालांकि रात से ही सुरक्षा व्यवस्था यहाँ पर मुस्तैद कर दी गई, सभी पुलिसकर्मी यहाँ पर, आला अधिकारी यहाँ मौके पर मौजूद है। एक गाड़ी को चेक कर कर यहाँ से दिल्ली के लिए रवाना किया जा रहा है। हालांकि rakesh tikait ने पहले ही रात में एक वीडियो बाइट जारी करी, जिसके बाद यहाँ पर एक हड़कंप का माहौल मच गया, क्योंकि एक एक गाड़ी जो है उसको चेक किया जा रहा है। अगर काले शीशे लगे हैं गाड़ी में तो उसका शीशा उतार कर पूरी गाड़ी को अच्छे से चेक करके यहाँ से दिल्ली के लिए रवाना किया जा रहा है। अगर बात करें सुरक्षा व्यवस्था की तो ऊपर का देखिए, ये ऊपर का पोर्शन है जो हाईवे सीधे जाता है दिल्ली के लिए कनेक्ट होता है सीधे, और ये ऊपर का भी जो पूरा पोर्शन है यहाँ पर भी सुरक्षा व्यवस्था और यहाँ पर जितने भी सुरक्षाकर्मी है वो सब मौजूद हैं। लगातार एक एक गाड़ियों को कर यहाँ से दिल्ली के लिए भेजा जा रहा है, क्योंकि संसद का आज उद्घाटन होना है प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से, और कहीं ना कहीं जो पूजा पाठ करने के बाद अब एक मन की बात प्रोग्राम जो संडे के दिन रखा जाता है, उसके बाद प्रधानमंत्री वहां पहुंचे हैं, उसके बाद सीधे वापस जाएंगे। लगभग 2-2:30 बजे का समय है। वहीं rakesh tikait ने रात ही इस बात का जिक्र कर दिया था कि लगभग यहाँ पर वो दिल्ली जाएंगे और जो पहलवानों का प्रदर्शन जंतर मंतर पे चल रहा है उसको समर्थन देंगे। और कहीं ना कहीं rakesh tikait अब इस समय निकल चुके हैं, लेकिन यहाँ पर जो व्यवस्था है उसको बढ़ा दी गई। आप देखिए ट्रैफिक देखिए, आप लगातार अभी थोड़ी देर पहले ही यहाँ से मूवमेंट हुई है और ये ट्रैफिक जो है वो जाम होना स्टार्ट हो गया है। और बात करें UP पुलिस की, तो UP पुलिस के जवान भी यहाँ पर खड़े हैं, आप देखिए तस्वीरों में। जी
प्रवीण, कौन कौन शामिल हो सकते हैं और कहां कहां नाकेबंदी की गई है? क्या भारी हंगामे के आसार हैं?
गया।
अपने संवाददाता प्रवीण से फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। बता दें कि दिल्ली यूपी बॉर्डर से ये लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पहलवानों के समर्थन में किसान आज प्रदर्शन करने की कोशिश में हैं, जिसको लेकर प्रशासन ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। बता दें नाकेबंदी कर दी गई है। संसद के घेराव को लेकर पूरी तैयारी में है किसान। बता दें किसान नेता rakesh tikait ने दिल्ली की जंतर मंतर पर धरना दे रहे महिला पहलवानों के समर्थन में उतरने की कल ही घोषणा की थी। उन्होंने ऐलान किया था कि आज वो खाप पंचायतें संसद का घेराव करेंगे।
बता दें कि उन्होंने फेसबुक पर लाइव आकर भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी की मांग करते हुए खाप पंचायतों से दिल्ली कूच का आह्वान किया था। बता दें कि rakesh tikait ने घोषणा किया था कि आज उत्तर प्रदेश सहित आसपास के राज्यों में खाप पंचायतें दिल्ली संसद भवन का घेराव करेंगे। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता ने चेतावनी दी थी कि यदि पदाधिकारियों के घरों पर फोर्स नहीं हटाई गई तो आंदोलन उग्र रूप ले लेगा। उन्होंने साफ कहा था कि सुबह 10 बजे तक यदि फोर्स नहीं हटाई गई तो हर किसान नेता ट्रैक्टरों से दिल्ली के लिए कूच करेगा। उन्होंने कहा कि यदि सुबह 10 बजे तक किसान नेताओं के घरों में फोर्स नहीं हटती है तो 11 बजे वह फेसबुक पर लाइव आएंगे। फेसबुक लाइव के जरिए वह किसानों से उनके वाहनों सहित दिल्ली के लिए कूच का आह्वान करेंगे। उस स्थिति में आंदोलन पहले से लंबा खिंच सकता है। आइए एक बार आपको फिर से सुनाते हैं कि कल rakesh tikait ने क्या कुछ कहा था।
11 बजे तक पूरी फोर्स हट जानी चाहिए। कार्यकर्ता तैयारी पर रहे अपनी। धन्यवाद सभी का। और पूरा पुलिस प्रशासन हमारी जो दिल्ली पुलिस रोकेगी, हम उनसे बातचीत करेंगे। उत्तर प्रदेश ज्यादा पंगेबाजी में मत पड़े। हम नहीं कुछ कह रहे तो इसका मतलब ये नहीं कि ये किसान संगठन के लोग डर गए। कोई भी फोर्स का आदमी रोकेगा उसी थाने में लोग जाएंगे। आपका सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
ये rakesh tikait का UP पुलिस को ultimatum है। ये बता दें दिल्ली यूपी बॉर्डर से लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां एक तरफ संसद भवन का प्रधानमंत्री मोदी ने उद्घाटन किया, कार्यक्रम चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ पहलवानों के समर्थन में किसान प्रदर्शन करने की तैयारी में है। वहीं इसको लेकर प्रशासन भी पूरी तरह से अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। बता दें कि कल का कार्यक्रम, बता दें rakesh tikait ने कहा कि उन्हें जानकारी मिली है कि बाकी पदाधिकारियों के घरों पर प्रदेश सरकार ने पुलिस फोर्स लगा दी है। इनका विरोध करते हुए वे संसद का एक दिन घेराव के लिए जा रहे थे, लेकिन पुलिस और सरकार के रुख का देखते हुए उन्हें लगता है कि आंदोलन लंबा खींचना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि सुबह 10 बजे तक किसान नेताओं के घरों से फोर्स नहीं हटती तो 11 बजे वह फेसबुक पर लाइव आएंगे और किसानों से उनके वाहनों सहित दिल्ली के लिए कूच करने का आह्वान करेंगे।
और किसानों से आह्वान किया कि उनके बीच आकर कुछ लोग उकसाने की कार्रवाई कर सकते हैं, ऐसे लोगों को सावधान रखना होगा और आंदोलन पूर्ण रूप से शांतिमय होगा। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को जीतने के लिए चुनाव लड़ना है, वही मौके पर फायदा उठाने का प्रयास कर सकते हैं। बता दें कि जहां एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी आज देश को नए संसद भवन की सौगात दे रहे हैं, वहीं जंतर मंतर पर धरने पर बैठे पहलवानों के समर्थन में rakesh tikait समेत तमाम किसान आज संसद भवन के घेराव की कोशिश में हैं, प्रदर्शन की कोशिश में हैं। वहीं इसको लेकर प्रशासन भी पूरी तरह से अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं, चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल लगा दिए गए हैं। बता दें बॉर्डर सील कर दिया गया है। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक ले बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।